नमस्कार दोस्तों, आज की हमारी रेसिपी है मसाला भिंडी, जो कि मसालेदार हैं और ऐसा लगेगा कि हमने इसे भरकर ही बनाया है। तो इसके लिए मैंने ले लिया है आधा किलो भिंडी। भिंडी को मैं अच्छे से धो के साफ़ कर लेती हूँ और फिर आगे से और पीछे से इसे इस तरह से काट के बीच में से इस तरह से इसमें चीरा लगा देते हैं और इसके बड़ी भिंडी हो तो तीन और छोटी हो तो दो टुकड़े इस तरह से कर लेंगे। इस तरह से आप भिंडी काट लें। और ये देखिए मैंने सारी भिंडी को काट के तैयार कर लिया है। साथ ही मैंने इसमें एक प्याज को भी काटा है, बड़ा, बड़े टुकड़ों में काटा है इसे। और फिर मैं ले लेती हूँ एक कढ़ाई। कढ़ाई के अंदर हम लोग ले लेंगे दो बड़े चम्मच तेल। टेबल स्पून के हिसाब से देखें तो ये छः टेबल स्पून तेल है। और जब तेल अच्छे से गर्म हो जाए तो इसके अंदर हम ले लेंगे बारीक कटी हुई प्याज। ये कम से कम दो बड़ी बारीक कटी हुई प्याज है। इसे तेल में अच्छे से भून लेते हैं। कम से कम 30 सेकंड तक इसे हमें लगातार चलाते रहना है। गैस की जो आंच है उसे एकदम तेज़ रखना है हमें इस समय। गैस की आंच को कम नहीं करना और लगातार इसे चलाते रहना है कम से कम 30 सेकंड तक। ये देखिए मैं इसे लगातार तेज़ फ्लेम पर चलाती रह रही हूँ, छोड़ा नहीं है मैंने इसे। अब जब लगे कि ये अच्छे से पक गई है, इसमें हल्का सा कलर आना शुरू हो गया, लाइट पिंक कलर, तो इसके अंदर मैं ये देखिए ये इस तरह का कलर इसमें आ गया है। 30 से 40 सेकंड के बाद में इस तरह का ये कलर आ गया है प्याज में। अब मैं इसके अंदर ले लूँगी थोड़ी सी हल्दी। जब ये प्याज इस तरह से पक जाए और इस तरह से वन फोर्थ टी स्पून से भी कम, यानी कि चुटकी भर हमने इसमें हल्दी ले ली है। जब ये हल्दी इस तरह से प्याज में और तेल में पकती है ना, तो आपकी जो सब्जी का फ्लेवर होता है ना वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। तो ये देखिए इस हल्दी को इस तरह से तेल और प्याज के साथ में थोड़ा पका लीजिए। जब ये पक जाए तो इसमें ले लिया है मैंने एक बड़ी लहसुन का पेस्ट। मैंने लहसुन को अच्छे से कूट लिया था और मैंने अब इसमें मिला लिया है। प्याज लहसुन को अच्छे से तेल में भूनेंगे कम से कम 30 सेकंड के लिए। मैंने फिर से इसे हल्दी के साथ में भून लिया है। अब जब ये भून जाए, इसे एकदम आपको मीडियम फ्लेम पर भूनना है। इस समय आप गैस की फ्लेम को मीडियम रखें। ये देखिए जब ये भून जाए तो इसमें मैंने ले लिया है एक टेबल स्पून पानी। लहसुन डाली है इसलिए अभी मैंने इसमें लिया है एक टेबल स्पून पानी। आप मेरे बताए अनुसार जब जब मैं पानी डाल रही हूँ तभी इसमें डालें। अब इसमें ले लूँगी मैं दो टेबल स्पून लाल मिर्च का पाउडर, एक टेबल स्पून धनिया पाउडर और वन फोर्थ टेबल स्पून ले लिया है मैंने इसके अंदर हल्दी का पाउडर। इन तीनों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसके अलावा हमें किसी तामझाम या किसी तरह के दूसरे मसालों की ज़रूरत नहीं है। इन्हीं तीन मसालों में ये सब्ज़ी बहुत ही स्वादिष्ट बनके तैयार होगी। ये देखिए इसके ऊपर अच्छे से तेल छूटना चालू हो गया है। ये देखिए कितना अच्छा इसमें तरी बन गई है, बबल्स आ रहे हैं, मतलब ये मसाला पक रहा है। ये देखिए कितना अच्छा ये मसाला पक रहा है, कितना अच्छा इसमें कलर आया। अब मैं बता रही हूँ उसी तरह से आप बनाएंगे तो आपकी भी सब्जी में इसी तरह से कलर और उसका टेस्ट जो होता है वो निकल के आएगा। और इसे कम से कम फिर से हमें 25 सेकेंड तक चलाते रहना है और इसे इस समय मीडियम आंच रखनी है। उसके बाद मैं इसके अंदर एक टेबल स्पून पानी और डाल रही हूँ और इस मसाले को एक टेबल स्पून पानी डालकर फिर से थोड़ा 20 सेकंड के लिए हम लोग पकाएंगे और इसे लगातार चलाते रहें। गैस की फ्लेम को मीडियम रखें। ये देखिए इस तरह करने से आपकी सब्ज़ी का टेस्ट निकल के आएगा। और अब हम इसमें डाल देंगे कटे हुए प्याज। ये प्याज जब इस समय डालते हैं ना भिंडी के साथ में, तो इनका जो टेस्ट होता है वो बहुत अच्छा आता है। क्रंचीनेस प्याज की जो सब्ज़ी के साथ आएगी वो बहुत अच्छे लगेंगे। और फिर जो हमारी भिंडी है जो काट के तैयार की थी वो हम इसमें इस तरह से डाल देते हैं और मसालों के साथ में अब भिंडी को अच्छे से मिक्स करते हैं। ये देखिए इसे अच्छे से मैं पूरी कोटिंग इस भिंडी के ऊपर इस मसाले की कर रही हूँ। इस तरह से इसे दो से तीन सेकंड तक के लिए अच्छे से चला लें ताकि मसाला पूरा भिंडी के अंदर ऑब्जर्व हो जाए। सारा भिंडी इस मसाले को अपने अंदर समेट ले। इस तरह से इसे चलाते हैं। अब एकदम मीडियम फ्लेम कर देंगे हम। ये देखिए कितने अच्छे तेल भी इसमें छूटने लगा है क्योंकि हमने मसाले को बहुत अच्छे से पकाया है। और देखिए ये भिंडी ने बिल्कुल भी, अब आप जैसे जैसे देखेंगे ना ज़रा भी चिकनाहट ये भिंडी नहीं छोड़ेगी। अब इसके अंदर मैंने ले लिया है नमक, मैंने इसमें आधा चम्मच नमक लिया है। आप अपने स्वाद के अनुसार नमक डालें और फिर नमक, नमक डालकर भी हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। नमक को इस समय पर ही डालें, पहले मसाले के साथ ना डालें। और अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे। और इसके ऊपर अब मैं ढक देती हूँ एक ढक्कन। इस तरह ढक्कन ढककर इसे कम से कम आप तीस सेकंड के लिए छोड़ दें। ये देखिए तीस सेकंड तक छोड़ने के बाद अब मैंने इस ढक्कन को हटा लिया है। अब मैं इसके अंदर ले लूँगी थोड़ा सा पानी। पानी को इस तरह से हाथों से छिड़कें। ये भिंडी है, ज़्यादा पानी नहीं डालना इसमें। इसी तरह से छिड़काव कर दें पानी का इसमें। ये देखिए जिस तरह से मैं कर रही हूँ इस तरह से पानी का छिड़काव करें। ये देखिए भाप ऊपर आ रही है। ये भाप जैसे ही आप पानी डालेंगे वैसे ऊपर आने लगेगी और जैसे ही ये भाप निकले आप इसके ऊपर ये ढक्कन ढकें। अब इसी भाप की बूंदों से ये भिंडी हमारी सींझेगी यानी कि पकेगी।
थर्टी सेकेंड के लिए, तीस सेकेंड के लिए इसे फिर से छोड़ दें। इसी भाप में भिंडी को पकने दें। ये देखिए, ये जो बुलबुले अंदर आ रहे हैं ना, ये भाप के बुलबुले हैं और इससे ये भिंडी बहुत अच्छी बनेगी। आप देखिएगा, अभी मैं ढक्कन हटाऊंगी, भिंडी ज़रा भी चिपचिपी नहीं होगी, एकदम मसाले के साथ में मिलकर खुली खुली भिंडी बनेगी हमारी। बिल्कुल भी चिकनाहट हमारी भिंडी में नहीं आएगी अगर आप इस तरीके से इसे बनाएंगे। कम से कम 25 सेकंड तक मैंने इसे भाप में पका लिया है। अब मैं ढक्कन हटाती हूँ। ये देखिए किस तरह से पानी छूट रहा है, छूटा और ये पानी भी अंदर जा रहा है। जब भी हम भिंडी के अंदर पानी डालते हैं तो भिंडी एक तरह से लसलसापन और चिकनाहट छोड़ देती है, लेकिन अगर आप इस तरीके से बनाएंगे इस भिंडी को तो ये बिल्कुल भी चिकनी नहीं बनेगी। कितने ही लोग भिंडी को फ्राई करते हैं लेकिन वो बहुत अनहेल्दी हो जाती है। ये है हमारी हेल्दी भिंडी, बिना फ्राई किए हुए और बिना चिकनाहट वाली भिंडी। ये देखिए भिंडी एकदम तैयार है, तेल पूरा छूट गया है। आप देखिए कितनी अच्छी भिंडी, एकदम खुली खुली ये भिंडी बनी है। और ये हमारी भिंडी की सब्ज़ी बनके एकदम तैयार है। इसे बनाने में कम से कम हमें पंद्रह मिनट लगे हैं। पंद्रह से बीस मिनट में ये भिंडी हमारी बिल्कुल तैयार हो गई है। चलिए इसे सर्व करते हैं। ये देखिए, आप खुद देख लीजिए ये भिंडी कितनी अच्छी बनी है। इसे आप रोटी के साथ में खाइए, बहुत ही मज़ेदार भिंडी है। साथ ही दोस्तों, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और सब्जी को लाइक ज़रूर करें और अपना प्यार देते रहें। Food on with Yogita YouTube channel के साथ में बने रहें। धन्यवाद। और आप भी इस तरह की भिंडी अपने घर पे ज़रूर बनाएं, सबको ज़रूर पसंद आएगी। कोई तामझाम की ज़रूरत नहीं है, कम मसालों में कम समय में बहुत ही आसानी से झटपट बन जाने वाली। धन्यवाद।